अस्पिताल में राफ के वक्त जब मरीज और तिमारदार आराम कर रहे थे एक शोड ने सब को दहला दिया रॉकिट का एक ऐसा शोड गुजा जिसे कई किलो मिटर तक सुना गया सिस्कियों की ऐसी आवास गुजी की पूरी घासा पट्टी दहल उती और इस हमले के बार लाशो का एक ऐसा धेर लगा जिसे आज तक किसी ने देखा नहीं था ना जिसके बारे में किसी ने सुना था हमासने आरूप ये लगाया कि इस हमले के पीछे इस्राइल का हाथ है उसकी घातक मसाईलों ने घासा में नरसंगार मचाया तो इस्राइल इसारूप से सीधे सीधे इंकार कर रहा है इस्राइल का दावा ये है कि आज तक ना उसने कभी नाक्रिपों को निशाना बनाया है और ना ही अब तक ऐसी कोई मिसाल दागी है जिसमें आम लोगों की जान जाए दुश्मन के किले में जब मिसाल दस्तक देती है तो किसी का नाम और पता नहीं भूच्टी आसमान को गुबार से भर देती है और लाशों का अमबार लगा देती है ऐसी तस्वीर देर रात गाजा में दिखी जब एक मिसाल ने गाजा के स्पताल में परबादी का इतिहास लिख दिया फिलिस्तीन के स्वास्ता मंतराले ने दावा किया है कि गाजा के अल एहली अस्पताल पर मिसाल से हमला किया इस हमले में 500 से ज़्यादा बेकसूर लोग मारे गए और सैकडों की हालत अब भी गंभीर बनी हुई है इसरेल की इस हिमाकत को हमास ने नरसंगार बताया है और इसका इंतकाम बहुत जल्द लेने का दावा किया है हमास ने साफ कर दिया है कि मौत का बदला अब हमास का एक एक योद्धा इसरेल में तबाही मचा कर लेगा इसरेल की जमीन को गाजा की तरहां खून से लटपत कर देगा इसरेल में इतनी मिसाईल इदागी जाएंगी कि इसकी गुंच अमेरिका तक सुनाई देगी इससे ना बिटेन बशेगा ना जर्मनी और ना ही फ्रांस यता हमल मसूलियत हा अमरीकान लदीन आउतू लगिताग ला महदूद लिहादा लगादू लियर्तकिब हाजी हाजी अमजाजर पर फिलस्तिनी राश्पती महमूद अबास ने अपनी जॉर्डन की यातरा को रत कर दिया उन्होंने फिलिस्तीनी अधिकारियों के साथ एमर्जेंसी मीटिंग की और इस अटेक की निंदा की काज़ा सिटी अस्पताल में जिस वक्त हमला हुआ चारो तरफ मातम पसर गया अस्पताल का हर कोना लोगों की चीखों से गुम जुठा जान बचाने के लिए जखमी हालत में लोग इधर उधर अस्पताल में भागते रहे जो अस्पताल से बाहर निकल गया वो बच गया बाकी मौत की आगोश में सो गए गाज़ा के अस्पताल में हुए सिनरसंगार को इसराइल सुईकारने को तैयार नहीं है उसने साफ कर दिया है कि ऐसी कोई भी मिसाईल को अस्पताल को तारगेट करके नहीं दागा तेर्म जिए बादेनो अट कौल अपरटीम, अनको नवदो क कशे लामोद मियाद, जए तकिफाश है लपने जमन कदर, वगवर जिए मसपरीम काईले, लगें अख कौन अपरटीम, नदाए अवदो अवदो बचूरा मुद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्व जो पहिल हो जाते हैं, तो कही न कहीं तबाही मचाने के लिए, अजरेल का अबता कैसा कोई भी रॉकेट फेल नहीं हुआ, जो गाजा की तरफ दागा गया हो, गाजा के अंदर मची तबाही का कसूरवार हमाजी है, जिसके दागे मिसाईल ने वहां के असपताल में डरसन खायर मचाया, और 500 लोगो की मौथ हो गई, जिसके अबन से हैं, जिसके तकिफोत शल खेल अवीर, वेश गम हर्बे शिगुरीं कोशलीं, वेश गम हर्बे दिबूखीं कोशलीं वेश गम हर्बे दिबूखीं कोशलीं शल चमास, नכון शेनको निलमद अपरतीं वनितन लच इसरेल और फलिस्तीन के अधिकारियों ने एक दूसरे पर आरोप लगाए हैं, इस विस्पोर्ट के बाद वेस्ट बेंक और मद्यपूर्व के असपास विरोध परदरशन शुरू हो गए हैं तावा किया जा रहा है कि 2008 के बाद से जारी इस जंग के बीच ये अब तक का सबसे बड़ा हमला था जिसमें एक साथ 500 लोगों की मौत के आंकड़े सामने आ रहे हैं वर्चस्प के लिए युद्ध हले ही हमास और इस रेल में जारी हो लेकिन संगर्श की इस ज्वाला में दोनों ही मुलकों के लोग पिस रहे हैं सडके खून से लाल हैं और परबादी के अमिट निशान सरहद पर बनते जा रहे हैं